पर शामली की कहानला पुलिस का एक अजीबो गरीब कारणामा सामने आया है कहानला पुलिस ने आगबंद कर पास साल के मासूम बच्चे पर संगीन धारा 326 में मुकादमा दर्ज कर आरोपी बना दिया है पुलिस आरोपी की गिरफतारी कर गाउं में दबिश दे रही है पिडित परीजनों ने एसपी शामली से गुहार लगाई तो बच्चे को देखकर एसपी भी चोग गए उन्होंने सीओ कैराना को जाच के निर्देश दिया है दरसल मामला जनपर शामली के कहनला थाना छेत के गाउं खंदरावली का है जहां कहनला पुलिस ने एक पांच वर्चे मासूम को अपरादी बना दिया है कहनला के गाओं खंदरावली में गद 12 दिसंबर को दो पक्ष विनोद पुत्र बल्लीवे महिपाल पक्ष के बीच जगड़ा हो गया था इस जगड़े के बाद दोनों पक्षों में गरामिनों को यह हस्त शेप से समझोता हो गया था जिसमें महिपाल ने थाने में 4 लोगों खिलाफ तहरी दी थी पुलिस ने शांती भंग में विनोद को जेल भेज दिया था वही जब विनोद जेल से बहार आया तो वह भी महिपाल के खिलाफ तहरी लेकर कहनले थाने में पहुँचा इस पर पुलिस ने विनोद को ही ठाने में बैठा कर उसे धारा 326 में जेल भेज दिया जब वह जमानत पर भार आया तो विनोद ने SP शामली को शिकायत पत्र दे कर बताया कि पुलिस अब भी उसके घर पर दबिश दे रही है जानकारी करने पर पता लगा कि पुलिस ने विनोद वे उसके पांच वर्चे पुत्र अक्षय वे दो आग्यात के खिलाब मुकदमा दर्ज किया है उन्होंने SP से शुरक्षा की गोहार लगाई इस पर SP ने शियो कहराना को जांच के निर्देश दे कर कारवाई के निर्देश दिये हैं वही कहनला थाना द्यक्ष का कहना है कि पहले मामला NCR में दर्ज हुआ था बाद में medical report आई तो धारा 326 लगी है अगर कोई सक्स किसी घातक हतियार से किसी को गंभी रूप से जखमी कर देता है या तो IPC की धारा 326 के तहट के दर्ज होता है किसी को चागू मारना, किसी भी सरीर के अंको कार देना या ऐसे जखम देना, दात तोड़ देना, जैसे जान को खतरा पहुँचाना यह वह अपराद है जो 326 में आता है कहांदला से न्यूस 7 के लिए इनाशीर अली की रिपोर्ट चार आदमें को होया जी मुखरम दो, एक बिनोद है जी एक वह अकसे है जी, बच्चा है, 5 साल का, एक सोन हो है और एक है जी अभिनोद, इन चार लोगों पकर रखाजी शामली जन्पत के खुलादा थानाशीर में, खंद्रावली गाहां में दो पक्षों में किसी छोटी बात का लिए विवाज हुआ, जिसके समझ में अभी वो पंजगित कर लिया गया है सर, इसमें एक पांस साल के बच्चे पर भी धारा तीन चुछ लगा दी जिसमें आज इवन कारवास और यादस साल की सजा है एक गिरफतार में जी जला गया है और दो की गिरफतारी होनी है, उन दो में कोई बच्चा रही है तो बच्चे के मामना जोटा है सरा? जया है